तो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने technical Rampravesh YouTube channel पर आपका स्वागत है और मेरा नाम भी rampravesh rajbhar है। तो आज मैं इस Video में आपको बताने वाला हूं कि अपने मोबाइल को किस तरह से अपने laptop हो या डेस्कटॉप कंप्यूटर है तो उस पर हम अपने मोबाइल की स्क्रीन को किस तरह से उस स्क्रीन पर कास्ट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इससे पहले आप देखते होंगे कि आप टीवी पे अपने मोबाइल की स्क्रीन को कास्ट किया जाता था और वहाँ पे अपने मोबाइल के अंदर जो चलने वाली वीडियोस होती थी या इमेजेस होते थे या जो भी हम अपने मोबाइल के अंदर करते थे वो सारा हमारे टीवी के स्क्रीन पे दिखाई देता था, जो एंड्रॉयड टीवीज होती है उनके ऊपर। तो आप वही प्रोसेस सेम आप अपने laptop पे या मोबाइल पे भी कर सकते हैं। अपने मोबाइल की स्क्रीन को मिररिंग करके laptop पे या स्क्रीन पे या फिर अपने डेस्कटॉप के स्क्रीन पे। और वही सेम प्रोसेस अगर आप अपने अपने laptop के स्क्रीन,
तो हम अपने laptop के स्क्रीन पर आ चुके हैं। laptop के स्क्रीन पे ही आपको मैं फर्स्ट में अपने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाता हूं यहाँ पर। तो हम यहाँ अपने laptop के स्क्रीन पर आ चुके हैं और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको अपने laptop के स्क्रीन पे मोबाइल की स्क्रीन दिखाता हूँ। यहाँ पर साइड में यहाँ पर देख सकते हैं let's view करके एप्लीकेशन आएगी इस तरह से। इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लेना है, मैंने इंस्टॉल करके रखा है। तो इसके बाद इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इस तरह से आपका ऐप ओपन हो जाएगा। और आपको सबसे फर्स्ट में और मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपको जो है कि सेम वाईफाई से अगर ये कनेक्ट करके रखेंगे तभी ये screen mirroring हो जाएगा। तो इसके लिए आपको सेम वाईफाई यूज़ करना है, उसके अलावा ये नहीं होता है, क्योंकि सेम आईपी एड्रेस जब डिटेक्ट करता है तभी ये प्रोसेस कंप्लीट वहाँ पे होती है। तो यहाँ पर सिंपली अभी मेरे laptop के स्क्रीन पर आ जाते हैं। यहाँ पर हम यहाँ पर मैंने पहले ही देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने let's view जो सॉफ्टवेयर है उसको मैंने इंस्टॉल करके रखा है और इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। अपना ये आपके पास वाईफाई है तो वाईफाई अगर कनेक्ट कर सकते हैं, अगर आपके पास मोबाइल है तो मोबाइल का हॉटस्पॉट भी कनेक्ट कर सकते हैं। और ये प्रोसेस सेम आप अपने एंड्रॉयड यूज़र है एंड्रॉयड मोबाइल में भी कर सकते हैं और सेम प्रोसेस अपने आईफोन आपके पास है तो आईफोन से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर तो यहाँ पर हमारी जो स्क्रीन है वो ऑन हो चुकी है, let's view software भी ऑन हो चुका है। और यहाँ पे आप राइट साइड में मेरे देख सकते हैं मेरा mobile screen भी है। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा इधर साइड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा राइट साइड में मोबाइल की स्क्रीन है और यहाँ पर मेरा let's view जो सॉफ्टवेयर है अपने कंप्यूटर के अंदर वो है। तो इसको कनेक्ट किस तरह से करना है, आपको सिंपली ऐप जो ओपन है इस पे यहाँ पर यहाँ क्यूआर कोड स्कैन वाले पे भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे क्यूआर कोड स्कैन करके इस तरह से देख सकते हैं मैंने, और यहाँ पे अलो का ऑप्शन है, इसको अलो कर देना है।
अलो करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो स्क्रीन है यहाँ पर आ चुकी है यहाँ पर साइड में। और यहाँ पे हम अपना कोई फाइल भी ऑन कर सकते हैं, यहाँ पर अपना वर्क कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारा साइड में ही हमारा देख सकते हैं कास्ट यहाँ पे हमारा ऑन हो चुका है। यहाँ पर देख जो भी हम यहाँ पे प्रोसेस जो करेंगे अपने मोबाइल के अंदर, तो यहाँ पर जो भी हम अपने मोबाइल के अंदर करेंगे वो सारी चीज़ें यहाँ पर होंगी। आपके नेट स्पीड पे डिपेंड है कि थोड़ा बहुत आपका कास्टिंग है वो लैग कर सकता है, बट बहुत ही स्मूथली चलता है कास्टिंग इसका। यहाँ पर मैं आपको कोई Video भी प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर एम एक्स प्लेयर ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना एम एक्स प्लेयर ऑन करने के बाद यहाँ पर बहुत सारी मेरे में वीडियोज़ हैं, तो इनमें से एक Video मैं प्ले कर देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये Video है, इसको मैं प्ले कर देता हूँ और इसको रोटेट भी कर देता हूँ। इस तरह से मोबाइल जब मैं रोटेट करता हूँ तो यहाँ पर स्क्रीन भी रोटेट हो जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत फुल एच डी में यहाँ पे देख सकते हैं जो Video चल रही है वहाँ पर वो सेम यहाँ पर भी चल रही है, ये देख सकते हैं आप। इसके बाद इस तरह से आपको सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं सेम वीडियोस चल रही है। इसके बाद यहाँ पे हम क्लोज भी कर देते हैं, अपने इस Video को बैक कर देते हैं और नेक्स्ट कोई वीडियोस यहाँ पर देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट आ रही है, उसको बैक कर लेते हैं। यहाँ पे अक्षय कुमार की एक लाफिंग है, उसको ऑन कर देते हैं। सेम टाइम में यहाँ पर जो वीडियोस चल रही है वहाँ पे भी चल रही है, इसको बैक कर लेते हैं यहाँ पर। तो इस तरह से ये आप स्क्रीनिंग कर सकते हैं। यहाँ पर जिस तरह से रोटेट होगा आपका मोबाइल उस तरह से आपके। इसके बाद आपको एक और फीचर्स जो है इसके अंदर वो बताता हूँ मैं कि यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपका जो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, तो आप इस रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे तो ये इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग होने लगेगी। ठीक है, यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग होने लगेगी और इसको जब स्टॉप कर देंगे तो वो गैलरी में सेव हो जाएगी। और इसके बाद हम नेक्स्ट बताते हैं यहाँ पे ऑलवेज ऑन टॉप का जो ऑप्शन है उस पर अगर क्लिक कर देंगे तो जो भी ये फाइल अगर आप कुछ भी करेंगे यहाँ पर तो एक्स वाई जेड, तो यहाँ पर आपका जो है कि वो नहीं, आपका ये पीछे नहीं जाएगा, ऊपर ही रहेगा। तो इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है। अगर इस पर स्क्रीनशॉट करेंगे तो आपके मोबाइल की स्क्रीन जो है वो स्क्रीनशॉट उसकी लग होकर आपके गैलरी के अंदर सेव हो जाएगी। इसके बाद और भी ऑप्शन है आपको जो मैं आप दिखाता हूँ। Let's view app को ऑन करके यहाँ पे ऑन करने के बाद यहाँ पे मी वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पे आपको व्हाइट बोर्ड भी मिल जाता है। इस ये बहुत बढ़िया है, अगर आप educational वीडियोस बनाते हैं तो आपके लिए ये सॉफ्टवेयर्स बहुत ही मदद करेगा। आप इससे आसानी से लोगों को सिखा भी सकते हैं ऑनलाइन आसानी से इस यूज करके। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो व्हाइट बोर्ड मेरा आ गया है, इस पे मैं कुछ भी करूँगा यहाँ पर तो जो भी होगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते इसको मैं थोड़ा सा, इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है इससे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी आपको चाहिए, पतला मोटा चाहिए उसको कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर कलर चेंज करना चाहेंगे तो कलर भी चेंज कर सकते हैं, एनी वन यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर अपना उसका पतला मोटा भी कर सकते हैं, थोड़ा लिखावट जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद अगर कुछ गलत हो जाता है लिखावट में तो यहाँ पर सिंपली बैक भी कर सकते हैं। इस तरह से आप इस व्हाइट बोर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं let's view software की मदद से आसानी से। इसके बाद यहाँ पर लाइक सब्सक्राइब। इसके बाद यहाँ पर हमने फ़ोन screen mirroring करना आपको बताया कि आप किस तरह से मोबाइल के स्क्रीन को डेस्कटॉप पे कर सकते हैं और डेस्कटॉप के स्क्रीन को किस तरह से अपने मोबाइल के स्क्रीन पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे यहाँ पर देख सकते हैं कनेक्टिंग के लिए ऑलो का ऑप्शन आ गया, इसको भी ऑलो कर लेता हूँ। यहाँ पर जैसे ही ऑलो करता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं जो लैपटॉप की स्क्रीन है मेरे मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया है। यहाँ पर आपको सेम दिखा रहा हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, मैं स्क्रीन पे ही दिखाता हूँ। इसके बाद मैं जो भी अपने लैपटॉप के अंदर करूँगा वो सारी चीज़ें मुझे मोबाइल पे मेरे शो होंगी। यहाँ पर देख सकते हैं मेरे मोबाइल के ऊपर शो हो रही है।
आप इस Video को देखकर समझ चुके होंगे कि किस तरह से अपने मोबाइल के स्क्रीन को लैपटॉप डेस्कटॉप के स्क्रीन पर कास्ट कर सकते हैं हम। तो ये Video आपको अच्छी लगी होगी तो Video को लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को दबा लीजिए, क्योंकि YouTube C S C tech and tricks से रिलेटेड वीडियोस मैं लाता रहता हूं अपने Youtube Channel पर। तो इसी के साथ अगले Video में मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, thank you so much.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter.